नमस्कार, स्वागत है आपका civil Pitamah civil engineering training institute के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे। मैं हूं corporate trainer Ashutosh Pathak. Friends, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं फुल डेप्थ रिक्लेमेशन रोड्स में जो जॉब मैक्स फार्मूला हम डिज़ाइन कराते हैं उसके लिए सैंपल और मटेरियल का कलेक्शन कैसे किया जाता है, उसका प्रोसीजर क्या होता है। तो आज के वीडियो में हम उसी प्रोसीजर के बारे में बात करेंगे कि किस तरह से हम सैम्पलिंग ऑफ मटेरियल करते हैं। तो बेसिकली जो जॉब मिक्स फार्मूला होता है वो पेवमेंट की एग्जिस्टिंग पेवमेंट मटेरियल के टाइप और उसकी क्वालिटी पे यहाँ पे डिपेंड होता है। तो जो भी हम FDR बेस को कंस्ट्रक्ट करने वाले हैं या रिक्लेम करने वाले हैं तो उसका जो एग्जिस्टिंग पेवमेंट मटेरियल है या कंपोजिशन है वो किस प्रकार का है, उसका टाइप क्या है, यहाँ पे हमें आइडेंटिफाई करना होता है। तो FDR जो प्रोजेक्ट है उसकी जो सक्सेस है तो कलेक्शन ऑफ सैंपल और मटेरियल पे डिपेंड करता है। जो जॉब मिक्स फार्मूला की सक्सेस है वो जो हम रिप्रेजेंटेटिव सैंपल कलेक्ट कर रहे हैं उस पर डिपेंड करेगा। तो जो भी हमारा FDR का सैंपल कलेक्शन है वो उसी रेशियो में होना चाहिए जो हमारा रिक्लेम्ड मटेरियल का रेशियो होगा। तो यहाँ पे हमें जो सैंपल कलेक्ट करेंगे हम उसी रेशियो में करेंगे जिस तरह का हमारा रिक्लेम्ड मटेरियल का प्रोपोर्शन होना चाहिए। तो जो सैंपल कलेक्शन हम कर रहे हैं उसके लिए कुछ जनरल प्रिंसिपल्स के बारे में बात करेंगे। तो जैसे कि जो हमारा रोड है, रोड के लेंथ के अलोंग अगर हमारा रोड का क्रस्ट का कंपोजिशन चेंज नहीं हो रहा है, सेम है, या हमारा जो सबग्रेड सॉइल का नेचर है वो भी चेंज नहीं हो रहा है, तो उस केस में जो हमारा जॉब मिक्स फार्मूला होता है एक रोड के लिए एक ही जॉब मिक्स फार्मूला सफिशिएंट होता है। अगर हमारी रोड के लेंथ के अलोंग रोड का क्रस्ट का कंपोजिशन चेंज हो रहा है या हमारा nature of subgrade soil change हो रहा है तो उस केस में हमें multiple job mix formula required होंगे। तो अगर हमारे पास जो FDR ग्रुप है, FDR ग्रुप में मल्टीपल नंबर ऑफ रोड्स हैं, तो हर रोड के लिए अलग अलग जॉब मिक्स फार्मूला यहाँ पे हमें डिज़ाइन कराना होगा। ऐसा नहीं होना चाहिए कि जो रोड वन नंबर वन के लिए हमने जो जॉब मिक्स फार्मूला डिज़ाइन किया है वही जॉब मिक्स फार्मूला हमने road number two, road number three में भी इम्प्लीमेंट किया है। इस, इसमें FDR ग्रुप में हर सब, हर रोड के लिए हमें सेपरेटली जॉब मिक्स फार्मूला को डिज़ाइन कराना चाहिए। यहाँ पे जो हम सैंपल कलेक्शन करते हैं वो स्टैगर्ड मैनर में करते हैं, यानी एक सैंपल हम यहाँ पे लेफ्ट में करेंगे, दूसरा सैंपल हम यहाँ पे सेंटर में लेंगे और तीसरा सैंपल हम यहाँ पे राइट में लेंगे। तो यहाँ पे एक या किलोमीटर के लिए हम एक सैंपल को यहाँ पे रिक्वायरमेंट होती है कि एक किलोमीटर में एक सैंपल यहाँ पे लिया जाएगा। तो किलोमीटर वन में हमने लेफ़्ट साइड, जैसे लेफ़्ट में यहाँ पे हमने शो किया हुआ है कि लेफ़्ट जो हमारा कॉर्नर है उससे एक फुट हमने डिस्टेंस लेके यहाँ पे सैंपल को कलेक्ट किया है। वैसे ही हम यहाँ पे किलोमीटर टू में सैंपल यानी सेंटर पे सैंपल को कलेक्ट किया है और किलोमीटर थ्री में राइट साइड से एक फुट डिस्टेंस पे हमने किलोमीटर थ्री में सैंपल को कलेक्ट किया है।
अब जो सैंपल हम कलेक्ट करेंगे उसके लिए हम 50 बाई 50 सेंटीमीटर का एक यहाँ पे पिट खोदेंगे। तो 50 बाई 50 सेंटीमीटर में जो भी हमारा मटेरियल प्रेजेंट है, तो जब हम उसको बाहर निकालेंगे तो उसका जो क्रस्ट कंपोजिशन है, जो क्रस्ट की थिकनेस है, हर लेयर की अलग अलग यहाँ पे हम नोट करते रहेंगे। तो जो रिप्रेजेंटेटिव सैंपल कलेक्शन हम कर रहे हैं उसके लिए हम किन किन स्टेप्स को फॉलो करते हैं, इसमें हम यहाँ पे देखते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे हमारे पास दो केस निकल के आते हैं। एक केस में जो हमारा एग्जिस्टिंग पेवमेंट विड्थ है वो तीन मीटर है और जो हमारा प्रपोज्ड पेवमेंट विड्थ है यानी प्रपोज्ड FDR के विड्थ है वो 5.50 मीटर है। तो तीन मीटर के रोड को हमें 5.50 मीटर का हमें FDR बेस बनाना है। तो उसके लिए हमें जो एग्जिस्टिंग पेवमेंट मटेरियल है उसको डिसमेंटल करके 5.50 मीटर में स्प्रेड करना होगा। तो जो हम यहाँ पे 50 बाय 50 सेंटीमीटर का जो पिट डिग कर रहे हैं उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे हमारा जो क्रस्ट का कंपोजिशन निकल के आता है वो 20 सेंटीमीटर हमारे पास क्रस्ट आती है। तो thickness of existing pavement material हमें यहाँ पे पता चल गया 0.20 मीटर यानी 20 सेंटीमीटर हो गया। जो width of the existing pavement यानी एग्जिस्टिंग पेवमेंट के विड्थ तीन मीटर है और प्रपोज पेवमेंट के विड्थ यहाँ पे 5.50 मीटर है। तो जो भी हम FDR बेस कंस्ट्रक्ट करते हैं उसके लिए हम ऑफसेट लेते हैं 15 सेंटीमीटर का। तो जो प्रपोज कैरेज वे है हमारा 5.50 प्लस 0.15 5.65 मीटर का हमें FDR बेस बनाना पड़ेगा। तो यहाँ पे हम जो 5.65 मीटर का FDR बेस बनाने वाले हैं तो यहाँ पे जो एग्जिस्टिंग पेवमेंट विड्थ थी वो तीन मीटर थी जिसकी क्रस्ट कंपोजिशन 20 सेंटीमीटर थी। जब हम यही 20 सेंटीमीटर मटेरियल को हम 5.50 मीटर में बिछाएंगे तो कितनी थिकनेस हमारी एग्रीगेट की आएगी वो हम यहाँ पे कैलकुलेट करेंगे। तो जो propose thickness of DR base है वो 0.25 मीटर यानी 25 सेंटीमीटर हमारे पास प्रपोज थिकनेस है FDR बेस की, कि 225 सेंटीमीटर FDR बेस हमें बनाना है। तो जो हमारा एग्जिस्टिंग पेवमेंट है हमने उसको डिसमेंटल किया और 5.65 मीटर में हमने जब उसको स्प्रेड किया तो 20 सेंटीमीटर जो एग्जिस्टिंग पेवमेंट मटेरियल की क्रस्ट की डेप्थ थी यानी थिकनेस थी वो कितनी थिकनेस रह जाएगी जब हम उसको 5.65 में स्प्रेड करेंगे। तो उसको निकालने के लिए यहाँ पे हमने एक फार्मूला दिया है कि actual thickness of aggregate after reclamation यानी रिक्लेमेशन के बाद जो एक्चुअल थिकनेस ऑफ एग्रीगेट आएगी उसका फॉर्मूला है equal to existing carriage way width into existing crust thickness divided by propose width of the FDR base. जो एग्जिस्टिंग कैरेज वे है हमारे पास थ्री मीटर है, एग्जिस्टिंग क्रस्ट हमारे पास 0.20 मीटर है और propose width of the FDR base 5.65 metre है। तो उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे फॉर्मूला से एक्चुअल थिकनेस जो एग्रीगेट की है आफ्टर रिक्लेमेशन आनी चाहिए 0.11 मीटर यानी 11 सेंटीमीटर हमारे पास एग्रीगेट आनी चाहिए जब हम उसको 5.65 मीटर में स्प्रेड करते हैं। यानी तीन मीटर के मटेरियल को हम 5.65 में स्प्रेड करेंगे तो 11 सेंटीमीटर थिकनेस एग्रीगेट की होगी।
तो यहाँ पे हमने जो एग्जिस्टिंग क्रस्ट हमारे पास थी तो उसका जो थिकनेस थी वो 0.20 मीटर या 20 सेंटीमीटर है। और जब हमने उसको 5.65 में यही मटेरियल जब स्प्रेड किया तो वो जो थिकनेस निकल के आएगी वो 11 सेंटीमीटर आएगी। लेकिन हमें जो FDR बेस बनाना है वो 250 mm यानी 25 सेंटीमीटर का बनाना है। तो हमारे पास कितना मटेरियल एडिशनल हमें इसमें मिलाना पड़ेगा कि ये जो हमारी थिकनेस है वो 250 mm हो जाए, यानी 25 सेंटीमीटर हो जाए। तो इसको निकालने के लिए 25 सेंटीमीटर जो FDR की थिकनेस है 25 सेंटीमीटर माइनस 11 सेंटीमीटर जब हम कर देंगे तो हमें पता चल जाएगा कि हमें कितना मटेरियल एडिशनल यहाँ पे मिलाना पड़ेगा। तो यानी डिफरेंस जो हमारा आएगा 140 mm आएगा। तो 140 mm यानी 14 सेंटीमीटर एडिशनल मटेरियल हमें मिलाना पड़ेगा, जिससे हम यहाँ पे अपनी FDR बेस की थिकनेस को अचीव कर सकें। अब हमें सैंपल किस तरह से कलेक्ट करना है, तो जैसे मैंने बताया था कि स्टैगर्ड मैनर में हमें सैंपल को कलेक्ट करना है। एक तरफ एक किलोमीटर में लेफ़्ट साइड लेंगे, दूसरे में हम सेंटर पे लेंगे और तीसरे में राइट साइड लेंगे। तो इस तरह से हम मटेरियल को कलेक्ट करेंगे। मटेरियल को कलेक्ट करने के लिए हम यहाँ पे पिट डिग करेंगे तो 0.5 मीटर बाई 0.5 मीटर या 50 बाई 50 सेंटीमीटर का हम यहाँ पे पिट डिग करेंगे। तो जो भी मटेरियल इस पिट में है तो उसके हम निकाल लेंगे यहाँ बाहर, और जो थिकनेस है हमारी हर पेवमेंट लेयर की उसको भी नोट करते रहेंगे। और जो मटेरियल यहाँ पे इस पिट में है उसको हम स्टैक कर लेंगे, एक जगह इकट्ठा कर लेंगे। वो जो हमारा मटेरियल इकट्ठा होगा वो 20 सेंटीमीटर जो एग्जिस्टिंग रोड की थिकनेस है उसको ही रिप्रेजेंट करेगा। तो एग्जिस्टिंग रोड की थिकनेस हमारी 20 सेंटीमीटर थी, उसको ही ये स्टैक हमारा रिप्रेजेंट करता है। तो यानी 20 सेंटीमीटर जो भी मटेरियल हमारे पास था, यानी कॉम्पैक्टेड थिकनेस में जो भी मटेरियल फिल था वो यहाँ पे हमने निकाल के इकट्ठा कर लिया है। अब जैसे जो भी थिकनेस थी वो 20 सेंटीमीटर थी, वही मटेरियल यहाँ पे है। लेकिन जब हम उसको स्प्रेड करते हैं 5.65 मीटर में, यानी विड्थ में स्प्रेड करते हैं, तो उसकी जो एग्रीगेट की थिकनेस हो जाती है 11 सेंटीमीटर, यानी 110 mm हो जाती है। अब जो हमें FDR बेस बनाना है वो 25 सेंटीमीटर बनाना है, तो हमें उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पे मटेरियल को लेना है, सैंपल लेना है। तो सैंपल को हमें उसी रिप्रेजेंटेटिव सैंपल लेना है कि हमें कितना मटेरियल एग्जिस्टिंग मटेरियल लेना है FDR बेस के लिए। तो हमें जो मटेरियल मिला है वो 20 सेंटीमीटर के लिए मिला है, जबकि हमारी जो थिकनेस आ रही है एग्रीगेट की स्प्रेडिंग के बाद वो 11 सेंटीमीटर आ रही है।
तो जो हमने यहाँ पे मटेरियल स्टैक किया उसको हम दो पार्ट में यहाँ पे डिवाइड करेंगे। इसको हम बाय वेट भी डिवाइड कर सकते हैं, बाय वॉल्यूम भी डिवाइड कर सकते हैं। तो एक जो पार्ट होगा हमारा वो 11 पार्ट हो जाएगा, यानी एक यहाँ पे 11 सेंटीमीटर हमारी डेप्थ है। तो पहला पार्ट हमारा 11 यानी प्रोपोर्शन जो होगा उसका 11 इस टू नाइन हो जाएगा। तो 9 यहाँ पे 20 माइनस इलेवन करेंगे तो 9 पार्ट हो जाएगा। तो 11 पार्ट और 9 पार्ट में हम इसको डिस्ट्रीब्यूट कर लेते हैं दोनों मटेरियल को। तो यहाँ पे जब हम यहाँ पे 5.65 मीटर स्प्रेड करते हैं तो 11 सेंटीमीटर हमारी थिकनेस आती है। तो जो 11 पार्ट हमने यहाँ पे अलग किया हुआ है उसको हम यहाँ पे रखते हैं और 9 पार्ट को हम छोड़ देते हैं। तो जो भी रिप्रेजेंटेटिव सैंपल लेंगे वो यहाँ पे 11 पार्ट वाला हम कंसिडर करेंगे। और जो हमने FDR बेस बनाना है वो 25 सेंटीमीटर का बनाना है। तो जो हमारा एग्रीगेट की थिकनेस आई स्प्रेडिंग के बाद वो 11 सेंटीमीटर की आई। तो अब हमें कितना यहाँ पे एडिशनल मटेरियल मिलाना है, तो यहाँ पे हम FDR में कोई भी एडिशनल मटेरियल हम नहीं मिलाते हैं। तो यहाँ पे हमें सॉइल की रिक्वायरमेंट होगी। तो जो भी हम यहाँ पे सॉइल होगी, जैसे 20 सेंटीमीटर हमने अरे क्रस्ट हो गई, और फिर यहाँ पे हम 14 सेंटीमीटर और डिग करेंगे, जो भी हमारी सॉइल आएगी इस पिट में वो यहाँ पे हम उस एग्रीगेट में मिक्स कर देंगे। तो एग्रीगेट और सॉइल का जो मिक्सचर होगा उसको हम थोरली मिक्स कर लेंगे और एक इन्वेलप में सील करके वही जो रिप्रेजेंटेटिव सैंपल है बना है हमारा उसी को हम टेस्टिंग के लिए भेज देंगे। तो जो हमारा सैंपल बना है उसको सील कर देते हैं पीआईओ के द्वारा या पीएमयू के द्वारा, और कॉन्ट्रैक्टर का रिप्रेजेंटेटिव भी उसमें साइन करता है और उसी फॉर उसी रिप्रेजेंटेटिव सैंपल को हम टेस्टिंग के लिए भेजते हैं लेबोरेटरी में। केस टू में क्या होगा कि जो हमारी एग्जिस्टिंग पेवमेंट की विड्थ तो तीन मीटर है, जबकि हमारी प्रपोज्ड कैरेज वे यहाँ पे 3.75 मीटर है। तो actual width of the FDR हो जाएगी 15 सेंटीमीटर, हम इसको ऑफसेट ऐड कर देते हैं, तो actual width of the FDR base हो जाएगी 3.90 मीटर। तो हमने जो पिट डिग किया था उसके अकॉर्डिंग 20 सेंटीमीटर एग्जिस्टिंग क्रस्ट थी। तो थिकनेस ऑफ एग्जिस्टिंग पेवमेंट हमारे पास 20 सेंटीमीटर है, width of the existing pavement तीन मीटर है, प्रपोज विड्थ यहाँ पे तीन पचहत्तर है हमारे पास। तो जो FDR बेस हम बनाएंगे वो उसमें 15 सेंटीमीटर ऑफसेट ऐड कर देंगे तो 3.90 मीटर हमारे पास आएगी। तो यही जो मटेरियल है वो 3.90 मीटर में हमें स्प्रेड करना है। तो इसके लिए हम यहाँ पे कोई भी डिसमेंटलिंग प्रोसीजर नहीं अपना अपनाते हैं कि हम पहले डिसमेंटल करें फिर इसको हम स्प्रेड करें। जो भी हमारे पास एडिशनल होगा वहाँ पे हम सॉइल फिल करके उसके बाद रिक्लेमिंग करते हैं, उसके बाद यहाँ पे स्प्रेडिंग करते हैं। तो जो propose thickness FDR base है जिसे डिस्कस किया 25 सेंटीमीटर हमने FDR बेस की थिकनेस को लिया हुआ है कि हमारे पास 25 सेंटीमीटर FDR बेस होना चाहिए।
तो जो हमारा एग्जिस्टिंग पेवमेंट मटेरियल है उसी को हमें तीन नब्बे में यहाँ पे बिछाना हुआ है, है। तो तीन नब्बे में जब हम यहाँ पे अपने एग्रीगेट को यहाँ पे बिछाएंगे तो कितनी थिकनेस आएगी, तो actual thickness of aggregate after reclamation हो जाएगा existing carriage way into existing crust divided by proposed width of the FDR base. तो three into zero point two zero existing crust है, थ्री मीटर एग्जिस्टिंग कैरेज वे है, प्रपोज्ड विड्थ हमारी एफ डी आर बेस की three point nine zero metre है। तो जो एक्चुअल थिकनेस निकलेगी zero point one five metre निकलेगी। अब जो हमारी एग्जिस्टिंग क्रस्ट है वो 20 सेंटीमीटर थी, जबकि हमने जब उसको 3.90 में बिछाया तो उसकी थिकनेस आएगी 0.15 मीटर, 15 सेंटीमीटर आएगी, जबकि हमारी एफ डी आर बेस की थिकनेस टू फिफ्टी एम एम है यानी 25 सेंटीमीटर है। तो हमें कितना एडिशनल मटेरियल इसमें बिछाना पड़ेगा उसको निकाल लेंगे 25 में से ये एग्जिस्टिंग जो हमारा जो एग्रीगेट की थिकनेस आई है वो हम यहाँ पे माइनस कर देंगे। तो twenty five minus zero point one five करेंगे तो 0.10 मीटर यानी 10 सेंटीमीटर हमें एडिशनल मटेरियल मिलाना पड़ेगा। तो एडिशनल मटेरियल यहाँ पे हम सबग्रेड सॉइल लेते हैं। तो जैसे जो हम सैंपल कलेक्ट कर रहे हैं, सैंपल सेम प्रोसीजर कलेक्ट करेंगे, 50 बाई 50 सेंटीमीटर का पिट डिग करेंगे, जो भी मटेरियल प्रेजेंट होगा उसका हम एक स्टैक बना लेंगे। यही स्टैक हमारा 20 सेंटीमीटर एग्जिस्टिंग क्रस्ट कंपोजिशन को रिप्रेजेंट करेगा। अब जैसे कि जब हम ये जैसे रिप्रेजेंट कर रहा है 20 सेंटीमीटर एग्जिस्टिंग क्रस्ट मटेरियल को, जबकि हमने जब 3.90 में स्प्रेड किया तो 150 mm यानी 15 सेंटीमीटर ही हमारी थिकनेस आएगी एग्रीगेट की। तो हमें इसको रिप्रेजेंटेटिव सैंपल बनाने के लिए इसको दो पार्ट में डिवाइड करना पड़ेगा। तो एक पार्ट तो हो जाएगा जितनी थिकनेस हमारी यहाँ पे है उतना यहाँ पे हम पहला पार्ट कंसीडर करेंगे, दूसरा जो डिफरेंस है दोनों में वो दूसरा पार्ट हो जाएगा। तो जो थिकनेस यहाँ पे हमारे पास स्प्रेड के बाद आ रही है उसी पार्ट को यहाँ पे हम रख लेते हैं और दूसरे पार्ट को हम यहाँ पे डिस्कार्ड कर देते हैं। अब जो 15 पार्ट यहाँ पे हमारे पास एग्रीगेट का आया है उसमें ही हम सॉइल को मिलाएंगे। तो एफ डी आर बेस तो हमारा 25 मीटर यानी 25 सेंटीमीटर है और जो हमने स्प्रेड किया है वो 15 सेंटीमीटर में एग्रीगेट को स्प्रेड किया है। तो यहाँ पे जो हमारा एग्जिस्टिंग क्रस्ट है वो 20 सेंटीमीटर है। तो जब हम नीचे सॉइल को डिग करेंगे तो 10 सेंटीमीटर हमें सॉइल डिग करनी पड़ेगी और वही जो 10 सेंटीमीटर हमने पिट में डिग की है सॉइल, वही हम यहाँ सॉइल यहाँ पे 100 mm यानी 10 सेंटीमीटर सॉइल यहाँ पे एग्रीगेट में मिक्स करेंगे। तो जो एग्रीगेट सॉइल का मिक्सचर होगा उसको हम थोरली यहाँ पे ठीक से मिक्स कर लेते हैं और यूनिफॉर्म मिक्सचर बना लेते हैं। वही मिक्सचर हम सैम्पलिंग के लिए यहाँ पे जॉमेक्स फार्मूला के सैम्पलिंग के लिए देते हैं टेस्टिंग के लिए। तो जो सैंपल हमने कलेक्ट किया है उसको सील करके उसको लेबोरेटरी में टेस्टिंग के लिए भिजवा देता है।
तो जैसे कि एग्जिस्टिंग अगर हमारे रोड है 3.75 मीटर है और हमें कोई भी वाइडनिंग प्रपोज नहीं है तो हम 10 सेंटीमीटर के गुड सॉइल को उसमें मिक्स करेंगे और 15 सेंटीमीटर थिकनेस का रिप्रेजेंटेटिव एग्रीगेट सैंपल यहाँ पे मटेरियल लेंगे और उसके से हम जॉब मिक्स फार्मूला का सैंपल तैयार करेंगे। तो जॉब मिक्स फार्मूला बनाने के लिए जब भी हमें एग्रीगेट की रिक्वायरमेंट होगी, जैसे जो एग्रीगेट और सॉइल का प्रोपोर्शन होगा वो सिक्सटी इस टू फोर्टी होगा, यानी सिक्सटी परसेंट हमारा एग्रीगेट की वैल्यू होनी चाहिए और forty to forty five percent हमारा सॉइल होनी चाहिए। तो हमारा जो जॉब मिक्स फार्मूला होता है उसकी स्ट्रेंथ अच्छी आती है। तो पल्वराइजेशन प्रोसेस में जो aggregate of the existing pavement material है वो सबग्रेड सॉइल के साथ, सीमेंट के साथ, कॉमर्शियल केमिकल स्टेबलाइजर यानी additive के साथ और वाटर के साथ मिक्स करके ही बनाया जाता है जो हमारा FDR बेस होता है। तो उस तरह से हम यहाँ पे रिप्रेजेंटेटिव सैंपल कलेक्ट करते हैं कि जो हमारा रिक्लेमिंग के बाद जो हमारा सैंपल आना चाहिए उसका ही हम यहाँ पे सैम्पलिंग यहाँ पे करते हैं, उसी तरह से हम रिप्रेजेंटेटिव सैंपल यहाँ पे बनाते हैं। तो आई होप आपको समझ में आया होगा कि जो हम FDR job mix formula के लिए जो सैंपल कलेक्ट करते हैं वो उसका प्रोसीजर क्या होता है, कौन-कौन से प्रिंसिपल्स होते हैं, किस तरह से हम सैंपल को कलेक्ट करते हैं और कैसे हम यहाँ पे थिकनेस एज्यूम करते हैं, उसी तरह से हम कितने पार्ट में हम यहाँ पे एग्रीगेट लेते हैं रिप्रेजेंटेटिव सैंपल के लिए। तो फ्रेंड्स, अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें ताकि ऐसे आने वाले इंपॉर्टेंट वीडियोस उन तक भी पहुंच सके। तो फ्रेंड्स, इसी साथ विदा लेते हैं, मिलते हैं ऐसे इंपॉर्टेंट वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।